हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का PRAYAG BODH में स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से BRICS के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आपको पता है, अभी हाल ही में BRICS की फिफ्टींथ जो समिट South Africa में हुई है। South Africa के जोहानिसबर्ग में 22 अगस्त 2023 को BRICS की फिफ्टींथ summit आयोजित की गई है। अब हम लोग इस वीडियो में क्या-क्या जानेंगे उसके बारे में जान लेते हैं। पहले इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि व्हाट इज BRICS, BRICS क्या है, हाउ डज BRICS start या स्टार्ट किस प्रकार हुआ है, BRICS और G7 किस प्रकार के राइवल ग्रुप्स हैं, BRICS में और IMF एंड World Bank में क्या सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस हैं उसको भी समझेंगे। साथ ही साथ जानेंगे BRICS कैसे एक साथ ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन के रूप में बना हुआ है, और साथ ही साथ यह भी जानेंगे कि वाई BRICS want expansion, जो BRICS में अभी हाल ही में एक्सपेंशन हुआ है, यह BRICS क्यों चाहता है कि इसका एक्सपेंशन हो। इन सभी प्रश्नों का हम हल इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। अब सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं BRICS क्या है। BRICS जो है तो एक प्रकार का इनफॉर्मल, इनफॉर्मल ग्रुपिंग है वर्ल्ड के इमर्जिंग इकोनॉमीज का, जिसमें है Brazil, Russia, India, China और South Africa. यदि BRICS का हम लोग फुल फॉर्म देखें तो बी से Brazil, आर से Russia, आई से India, सी से China और एस से South Africa. मैप में आप लोग देख सकते हैं BRICS कंट्रीज को, ये Russia, China, India, South Africa और Brazil, ये पांचों कंट्री BRICS को रिप्रेजेंट करती हैं, जो वर्ल्ड की इमर्जिंग इकोनॉमी कही जाती हैं। अब हम लोग जानते हैं कि BRICS जो है तो स्टार्ट कैसे हुआ। जो BRICS है इसका जो प्रीडेसर ऑर्गेनाइजेशन था वो ब्रिक था, जो आया था साथ में कोऑपरेशन करने के लिए किस इन फील्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, यानी इन्वेस्टमेंट के फील्ड में एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करने के लिए इसे शुरू किया गया था। और ये जो ब्रिक एक्रोनिम है ये क्वाइन किया गया था गोल्डमैन सैक के इकोनॉमिस्ट जिम ओ नील के द्वारा 2001 में। उन्होंने 2001 में जो वर्ल्ड की फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी थी उनको एक करके, जिसमें उन्होंने बताया था कि 2050 आते आते Brazil, Russia, India और China, ये चारों इकोनॉमी ग्लोबल इकोनॉमी को डोमिनेट करेंगी, और इससे उन्होंने एक एक्रोनिम निकाला ब्रिक। तो ब्रिक जो वर्ड है वो क्वाइन किया था गोल्डमैन के इकोनॉमिस्ट जिम ओ नील ने। South Africa ने इस ग्रुप को ज्वाइन किया 2010 में, और इस प्रकार यह ग्रुप जो है तो BRICS के रूप में हमें सामने दिखाई देता है। यदि BRICS की बात करें प्रेजेंट में तो यह वर्ल्ड का twenty-seven, 26.7% लैंड सरफेस एरिया को कवर करता है, साथ ही साथ 41% ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन को भी कवर करता है। ये जो 5 मेंबर हैं BRICS के, वो सभी G20 के मेंबर्स भी हैं, और इनकी जो कंबाइंड नॉमिनल जीडीपी है वो 26% के करीब आती है।
BRICS का जो एम है वो बायलैटरल रिलेशन में नॉन इंटरफेरेंस, इक्वलिटी और म्यूचुअल बेनिफिट के आधार पर है। अगस्त 2023 में Fifteenth BRICS summit में साउथ अफ्रीकन के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा ने अनाउंस किया कि Argentina, Egypt, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia and United Arab Emirates, ये सिक्स कंट्रीज इस ब्लॉक को ज्वाइन करें, यानी उनको इनवाइट किया है इन सिक्स कंट्रीज को। इस प्रकार देखा जाए तो जब ये सिक्स कंट्रीज BRICS मेंबर्स को ज्वाइन कर लेंगी 1 जनवरी 2024 से, तो ये इसमें 11 कंट्रीज हो जाएंगी। अब हम लोग समझ लेते हैं BRICS और G7 कंट्रीज में या ग्रुप में क्या सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस हैं। BRICS में देखा जाए तो BRICS में फाइव कंट्रीज हैं, Brazil, Russia, India, China और South Africa. वहीं G7 में देखा जाए तो कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है और United स्टेट्स ऑफ अमेरिका है। BRICS जहां वर्ल्ड की 41% ग्लोबल पॉपुलेशन को शेयर करता है, वहीं G7 वर्ल्ड के सेवन टेन परसेंट ग्लोबल पॉपुलेशन को शेयर करता है। जीडीपी में देखा जाए तो BRICS का हिस्सा वर्ल्ड का जीडीपी का 26% है, वहीं G7 कंट्रीज का वर्ल्ड की जीडीपी में 43% का हिस्सा है। अब हम लोग देखते हैं BRICS और IMF एंड World Bank में क्या सिमिलरिटीज और क्या डिफरेंसेस हैं। तो BRICS जो है तो BRICS और IMF एंड World Bank दोनों जो है तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है और दोनों डेवलपमेंट को फाइनेंस करने का कार्य करती हैं। BRICS जो है तो टू फोल्ड, BRICS कंट्रीज जो है टू फोल्ड रिफॉर्म चाहती हैं। पहला वो रिफॉर्म चाहती हैं जितने भी global financial institutions हैं like IMF and World Bank, उनमें रिफॉर्म हो, और साथ ही साथ वो अपने खुद के इंस्टीट्यूशन, BRICS के जो खुद के इंस्टीट्यूशंस हैं जैसा कि New development bank है जो 2017 में ओपन हुआ, जिसको बनाया, बनाने की बात कही, बनाया गया था 2014 में, उसको भी प्रमोट करने की बात करता है। साथ ही साथ New development bank जो है तो वो फाइनेंस करने का कार्य करता है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को अपने मेंबर कंट्रीज को, जैसे इलेक्ट्रिक बस Brazil में, हाइड्रो पावर प्लांट Russia में और वाटर सप्लाई India में। इन सब जगह डेवलपमेंट हो रहे हैं, उनको फाइनेंस करने का कार्य करता है। अगर की डिफरेंस की बात की जाए global financial institution और New development bank में, तो global financial institutions है वो कोई भी फाइनेंस करता है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को तो कंडीशनलिटी के साथ करता है, यानी कंडीशन रखता है कि वो स्टेट हमारे IMF और World Bank की पॉलिसी के अनुसार अपने स्टेट की पॉलिसीज को चेंज करे। लेकिन वहीं पर BRICS जो है तो इस प्रकार की कोई कंडीशनलिटी नहीं लगाता डेवलपमेंट फाइनेंस करने में।
साथ ही साथ BRICS कंट्रीज जो है तो वो यानी BRICS कंट्रीज का जो New Development Bank है वो प्रमोट करता है use of national currency of its member, यानी जो इसके मेंबर्स कंट्रीज हैं उसकी जो नेशनल करेंसी है उसको प्रमोट करने का, ट्रेड या इन्वेस्टमेंट उसको प्रमोट करने की बात करता है। अब हम लोग जानते हैं कि BRICS कंट्रीज किस प्रकार एक साथ है, किस प्रकार एक साथ बना हुआ है, ऐसे कौन से एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं। जैसा कि देखा जाता है कि Russia जब अटैक करता है, अटैक करता है यूक्रेन के ऊपर, तो उस समय जो United नेशन है उसमें China, India और South Africa Russia के खिलाफ वोट करने से अबस्टैंड कर जाते हैं, यानी Russia के खिलाफ किसी प्रकार का कंडेम नहीं करते, अबस्टैंड कर जाते हैं वोटिंग में United नेशन में। साथ ही साथ BRICS को देखा जाए तो एक प्रकार का ना इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कोई फॉर्मल अलायंस नहीं है, जैसा कि नेटो होता है। नेटो एक फॉर्मल अलायंस है, इंटरनेशनल गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उस प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन BRICS नहीं है। नेटो जो है तो सिक्योरिटी, अपने मेंबर कंट्रीज की सिक्योरिटी इशू को सॉल्व करने की कोशिश करता है। इस प्रकार BRICS को देखा जाए तो BRICS एक प्रकार का प्लेटफॉर्म है जो शेयर्ड इंटरेस्ट है मेंबर कंट्रीज के, उनके बारे में बात करने के, उन इश्यूज को उठाने को ग्लोबल फोरम में बात करने का कार्य करता है। और इसके हर कंट्री को देखा जाए तो एक वीटो पावर के साथ सभी मेंबर कंट्री इसको ज्वाइन किए हैं। अब हम लोग जानते हैं कि BRICS कंट्रीज expansion क्यों करना चाहता है। जो इसमें मेंबर बढ़ रहे हैं, अभी जैसे कि अनाउंस किया गया है कि इसके मेंबर्स 11 हो जाएंगे 1 जनवरी 2024 से। तो ये एक मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर इस्टेब्लिश करना चाहता है BRICS, और साथ ही साथ जो वॉइस है ग्लोबल साउथ की उसको भी वर्ल्ड जो फोरम है उसमें वर्ल्ड एजेंडा है उसमें शामिल करना चाहता है। इसलिए BRICS चाहता है कि उसका expansion हो, और बहुत सी कंट्री ऐसी भी हैं कि जो BRICS को ज्वाइन करना चाह रही हैं। अब जो नए न्यू मेंबर के साथ 1 जनवरी 2024 से इसका एक्रोनिम जो एक्सटेंड बताया जा रहा है, प्रपोज किया गया है, वो AIBRICESSEU। धन्यवाद दोस्तों। यदि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। साथ ही साथ यह वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। Thank you.